Hello friends, this is Saumya and we are studying synonym antonym यानी vocab पोर्शन, और हम एग्जाम्पल के साथ सब कुछ कवर करते जा रहे हैं। तो let's start without any delay. हमारा फर्स्ट वर्ड है बेकॉन। बेकॉन मीन्स इशारा करना या बुलाना। To show somebody with movement of your finger और hand that you want him और her to come closer. इशारे से जब किसी को पास बुलाते हैं अपनी फिंगर या अपना हाथ दिखा के, तो बेकॉन होता है, बुलाना। सिनोनिम है call, indicate, invite, signal. Call बहुत ही सिंपल वर्ड है, बुलाना। Like we can say she called me, उसने मुझे बुलाया। नेक्स्ट वर्ड है indicate. Indicate means to make somebody notice something specially by pointing to it. जब आप किसी चीज़ को इशारा करते हैं और उसे नोटिस करवाते हैं किसी को, तो वो इंडिकेट हो जाता है, यानी कि संकेत करना, indicate. Example, the receptionist indicated where I should sign. Receptionist ने संकेत किया, मुझे इशारा किया, पॉइंट किया कि कहाँ मुझे साइन करना चाहिए। नेक्स्ट वर्ड है इनवाइट। इनवाइट मतलब निमंत्रित करना या आमंत्रित करना। एग्जाम्पल ले लेते हैं। We invited all the family to the wedding. मैंने या हमने पूरी फैमिली को इनवाइट किया है, निमंत्रित किया है शादी में, तो इनवाइट हो गया। कभी-कभी इसको निगेटिव सेंस में भी यूज़ करते हैं, जैसे कि you are inviting trouble if you carry so much money around. तुम परेशानी को बुलावा कर, बुलावा देते हो या निमंत्रित करते हो अगर तुम अभी हमेशा अपने साथ बहुत सारा पैसा लेके चलते हो तो तुम परेशानी को बुलावा देते हो। तो ये हो गया invite. Signal. Signal means a sign, action और sound that sends a particular message. ऐसा कुछ साइन या कोई भी एक्शन, चिन्ह या फिर कोई क्रिया या फिर कोई आवाज़ जो आपको संकेत करे, कुछ मैसेज दे, वो होता है signal. Like we can say when I give you the signal run. जब मैं तुम्हें सिग्नल दूं तब भागो। तो ये हो गया सिग्नल। एंटोनिम देख लेते हैं, रिपेल या पुश अवे। रिपेल मीन्स कभी-कभी घृणा करने के भी सेंस में आ जाता है और ये दूर करना, करने के भी सेंस में आता है। टू सेंड और पुश समबडी और समथिंग बैक और अवे। जैसे कि हम पढ़ते हैं ना, जो मैग्नेट होता है, opposite side, uh, opposite pole attract each other and, uh, same, uh, Identical pole are repel each other, तो दूर करते हैं एक दूसरे को जब सेम, अ, पोल होता है तो, जैसे नॉर्थ नॉर्थ या साउथ साउथ, वैसे ही रिपेल बहुत, अम, कॉमन सा वर्ड है, तो रिपेल। जैसे कि एग्जाम्पल है the dirt and smell repelled her, तो जो बहुत, अ, गंदगी है या स्मेल है उसे, इसे घृणा होती है या उसे बिल्कुल पसंद नहीं है, तो रिपेल हो गया। Push away. Push away means to show that you do not want, do not want someone's help और अटेंशन। आप दिखा, दिखाना कि आप किसी की मदद या किसी का अटेंशन नहीं चाहते हैं, तो हो गया push away. Example, I feel as though you are always pushing me away. मुझे ऐसा महसूस होता है कि तुम हमेशा मुझे पुश अवे करते रहते हो या फिर मेरी मदद नहीं चाहिए, चाहिए तुमको या मेरा अटेंशन नहीं चाहिए, मुझे हमेशा ऐसा फील होता है। ठीक है, तो हो गया पुश अवे। तो बेकन का सिनोनिम एंटोनिम हो गया। नेक्स्ट वर्ड है हमारा बिफॉग। बिफॉग का मतलब होता है धुंधला कर देना या कोहरे से ढक लेना, लेकिन इसका एक मीनिंग होता है कंफ्यूज करना भी, मेक कंफ्यूज, किसी चीज़ किसी को कंफ्यूज कर देना, तो बिफॉग का मीनिंग होता है। ओके, तो एग्जाम्पल ले लेते हैं, her brain was befogged with lack of sleep. उसका जो दिमाग है उस ना वो एकदम से, अ, काम नहीं कर रहा था, वो कंफ्यूज था एकदम, क्योंकि वो अच्छे से प्रॉपर नींद नहीं ले पाया था या नहीं ले पाई थी। ठीक है, हर है तो लड़की है। ओके, तो ये हो गया बिफॉग। सिनोनिम देख लेते हैं, bewilder, confuse, perplex, muddle. Bewilder means to confuse and surprise. जब कोई बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज होता है, साथ में सरप्राइज भी होता है, तब बिविल्डर होता है। Example, I was completely bewildered by his sudden change of mood. उसका जो तुरंत दिमाग बदल गया, मैं इसकी वजह से एकदम परेशान हूँ, एकदम बेचैन हूँ कि आखिर क्या हो गया। तो I was completely bewildered by his sudden change of mood. Next word है हमारा कंफ्यूज। सिंपल वर्ड है, दुविधा पैदा करना या उलझन में डाल देना हो गया कंफ्यूज। जैसे he confused everybody with pages of facts and figures. Facts and figure की वजह से के पेजेस से वो सबको कंफ्यूज कर दिया। नेक्स्ट, हम कभी-कभी क्या होता है कि किसी दूस-, एक पर्सन को दूसरा पर्सन समझ लेते हैं, तो उसमें भी कंफ्यूज वर्ड इस्तेमाल हो सकता है। जैसे I often confuse Nikhil with his brother, they look very much alive, alike. मतलब कि मैं अक्सर जो है कंफ्यूज हो जाता हूँ या हो जाती हूँ, निखिल को उसका भाई समझ लेती हूँ, अम, सॉरी, हाँ, निखिल को उसका भाई समझ लेती हूँ या समझ लेता हूँ। They look very much alike, वो बहुत ज़्यादा एक जैसे दिखते हैं। तो ये हो गया कंफ्यूज। नेक्स्ट वर्ड है हमारा perplex. Make someone feel completely baffled. Baffled word मैं पढ़ा चुकी हूँ। इसका मतलब होता है व्याकुल करना या उलझन में जब कोई होता है तब परप्लेक्स या बैफल वर्ड यूज़ होता है। एग्जाम्पल है she was perplexed by her husband's moodiness. वो अपने हस्बैंड के मूडीनेस से बहुत ही ज़्यादा उलझन में है या परेशान है। नेक्स्ट वर्ड है हमारा muddle. Muddle means to put things in a wrong place और ऑर्डर और to make something, make them untidy. मतलब कि सब कुछ इधर उधर रख देना, सीरीज वाइज ना रखना तो हो जाता है मडल, या टू कंफ्यूज समबडी के लिए भी होता है मडल। तो try not to get those paper muddled up. कोशिश करना कि वो पेपर सीरीज में रहे, मडल्ड मत कर देना, कि इधर उधर मत कर देना, लाइन वाइज सब कुछ रहे। नेक्स्ट वर्ड है, अ, या नेक्स्ट एग्जांपल ले लेते हैं हम। I do my homework और school work in separate books so that I don't get muddled up. मैं हमेशा जो अपना होमवर्क होता है, स्कूल वर्क होता है, अलग-अलग बुक्स में र-, अ, लिखता हूँ या लिखती हूँ ताकि वो मडल्ड अप ना हो जाए, मैं उसमें, ताकि मैं कंफ्यूज ना हो जाऊँ कौन सा स्कूल वर्क है कौन सा होमवर्क है, तो मडल हो गया। एंटोनिम है रीअश्योर या सूद। रीअश्योर मतलब to say or do something in order to stop somebody worrying or being afraid. मतलब किसी को आश्वस्त करना, जब कोई परेशान हो या अफ्रेड हो, डरा हुआ हो, तब किसी को आश्वस्त करना हो जाता है reassure. Example, the mechanic reassured her that the engine was fine. Mechanic ने उसे रीअश्योर किया कि इंजन एकदम ठीक है, आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। Soothe. Soothe means to make somebody calmer और लेस अपसेट या टू कंफर्ट समबडी। किसी को शांत करना, करना जब अगर कोई अपसेट है तो उसको रिलैक्स करवाना होता है सूद, या किसी को कंफर्ट करना। सेकेंड हम कह सकते हैं to make a part of the body और फीलिंग लेस पेनफुल। जब आपका कोई बॉडी पार्ट दर्द हो रहा हो या फिर आप बहुत ज़्यादा पेनफुल हो, आप, आ, आप भावुक हो बहुत ज़्यादा, तो उस समय जब आपको कुछ कोई काम करता है, आपको शांत करता है, तब सूद हो जाता है। जैसे the doctor gave me some skin cream to soothe the irritation. Doctor ने मुझे कुछ स्किन क्रीम दी जिसकी वजह से मेरा जो स्किन में इरिटेशन थी वो शांत हो गई। तो ये हो गया सूद। तो बिफॉग भी कंप्लीट हो गया।
नेक्स्ट वर्ड है हमारा बिगिन। बहुत ही सिंपल वर्ड है, शुरू करना, to start doing something. Example, shall I begin और will you, मैं शुरू करूं या आप शुरू करेंगे। तो ये हो गया बिगिन। सिनोनिम देख लेते हैं, start, initiate, commence, originate. Start बहुत ही सिंपल वर्ड है, शुरू करना, everybody knows about it. Second है initiate. Initiate means to start something, आरंभ करना। Like we can say to to initiate peace talk, चलो एक शांति वार्तालाप शुरू करते हैं, तो इनिशिएट हो गया। नेक्स्ट वर्ड है हमारा commence. Commence means to start और begin. Like we can say their contract commences in January, उनका जो कॉन्ट्रैक्ट है वो जनवरी में शुरू होता है। नेक्स्ट वर्ड है हमारा ओरिजिनेट। ओरिजिनेट मीन्स जब कोई भी चीज़ कहीं से पहली बार शुरू होता है किसी पर्टिकुलर प्लेस से या सिचुएशन से, तो ओरिजिनेट होता है। To happen और appear for the first time in a particular place और सिचुएशन, तो हो गया originate. Like we can say the sound seemed to originate from outside the room. ऐसा प्रतीत होता है कि ये जो आवाज़ है वो कहाँ से शुरू हुई, आउटसाइड the room, room के बाहर से। तो ये हो गया बिगिन का सिनोनिम। एंटोनिम होगा एंड या फिनिश। एंड मीन्स अंत या समाप्ति। Like we can say my house is at the end of the street, मेरा जो घर है वो गली के आखिरी में है। या the road ends here, ये जो रास्ता है यहीं ख़त्म होता है। नेक्स्ट वर्ड है फिनिश। ये हो गया टू कंप्लीट समथिंग और reach the end of something, कुछ भी एकदम समाप्त कर लेना, ख़त्म कर लेना, तो हो गया finish. What time does the film finish, किस समय ये फिल्म, किस समय जो फिल्म है वो ख़त्म होती है, तो हो गया फिनिश। नेक्स्ट वर्ड है हमारा बिगाइल। बिगाइल मीन्स आकर्षित करना। चार्म और enchant someone often in a deceptive way, किसी को चार्म कर लेना या इंचैंट कर लेना, लेना लुभा लेना इन अ डिसेप्टिव वे, धोखे के तरीके से। Example we can say we beguiled the voters with his good looks, sorry he beguiled the voters with his good looks. तो उसने जो है चार्म किया वोटर्स को, लुभाया अपने गुड लुक्स से, अपने अच्छे लुक से, तो हो गया बिगाइल। सिनोनिम देख लेते हैं, entice, lure, charm. Entice means To persuade somebody to do something or to go somewhere by offering him or her something nice, यानी फुसलाना, लुभाना, किसी को किसी चीज़ के लिए राजी करना, ये कह के कि मैं आपके लिए ये अच्छा कर दूंगा, मैं आपके लिए वो अच्छा कर दूंगा या कर दूंगी, तो ऐसे कह के आप जो है किसी ची-, काम के लिए किसी को मना लेना हो गया entice. Example, advertisements try to entice people into buying more things than they need. Advertisement क्या करता है, किसी चीज़ का लोगों को लुभाता है और जितना उन्हें ज़रूरत होती है ख़रीदने की या उनको काम होता है उससे ज़्यादा वो लोभ में आके कई बार ख़रीद लेते हैं। तो advertisements try to entice people into buying more things than they need. Next word है हमारा lure. Lure means to persuade or trick somebody to go somewhere or do something, usually by offering him or her something nice. वही चीज़ हो गया फुसलाना या लुभाना। Young people are lured to the city by the prospects of job and money. Job और मनी को देख के सिटीज़ में जो यंग पीपल हैं आज के, वो बहुत ज़्यादा लो-, अ, लोभ में आ जाते हैं और वो एक तरीके से जैसे गांव वगैरह के हैं, टाउन एरिया के हैं, तो वो सोचते हैं कि हमें शहर में ज़्यादा पैसा मिलेगा, अच्छी जॉब मिलेगी, तो वो उससे ल्योर होते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट वर्ड है हमारा charm. Charm means a quality that pleases, pleases and attracts people. ऐसी क्वालिटी जो लोगों को पसंद आए, जो लोगों को अट्रैक्ट करे, वो होता है charm. Example, the charm of the island lies in its unspoiled beauty. जो आइलैंड, अ, आइलैंड है उसकी, उसका जो चार्म है, उसकी जो ब्यूटी है, वो मतलब कि अनस्पॉइल्ड ब्यूटी उसमें रहती है। जैसे कोई आइलैंड है और वहाँ पे कुछ भी, अ, जैसे कि हम लोग का ह्यूमन एक्टिविटी नहीं हुई है ज़्यादा, तो वो एकदम ब्यूटीफुल होता है, उसका नेचुरल जो होता है ना, नेचुरल ब्यूटी वो बनी रहती है, तो अनस्पॉइल्ड ब्यूटी। तो इसका एंटोनिम होगा dissuade and discourage. Dissuade means to persuade somebody not to do something, किसी को किसी काम के लिए मना करना हो जाता है dissuade. Like we can say I try to dissuade her from spending the money but she insisted. मैंने कोशिश किया, मैंने मना किया कि वो इतना पैसा खर्च ना करे, पर वो अपने ज़िद पे अड़ी रही, वो कहती रही कि हम, हमें ये चाहिए, वो चाहिए वगैरह वगैरह। तो नेक्स्ट वर्ड है हमारा डिस्करेज। डिस्करेज मीन्स निरुत्साहित करना, किसी को, अ, डिस्करेज करना। Example, don't let these little problem discourage you. ऐसी छोटी-छोटी समस्या से अपने आप को निरुत्साह मत करो, कोशिश कर, मतलब कॉन्फिडेंस का भी जो है अपोजिट होता है निरुत्साह या डिस्करेज, ठीक है। तो ये हो गया हमारा बिगिन एंड बिगाइल भी दोनों। नेक्स्ट, अच्छा ये लास्ट क्लास का होमवर्क था, तो एरिड, एरिड का सिनोनिम बताना था। तो एरिड क्या होता है? एरिड होता है जब कोई लैंड या क्लाइमेट बहुत ही ड्राई होता है या फिर जहाँ पे बारिश नहीं होती है तो वो होता है एरिड। इसका ऑप्शन था brazen, parched, fertile, apt. Brazen means, brazen means होता है कुछ भी करना विद एम्बेरसमेंट, मतलब कि कोई बहुत ही निर्लज्जता से जब कोई काम किया जाता है तो वो होता है brazen. Parched, parched means very hot and dry और वेरी थर्स्टी, जब बहुत ही ज़्यादा गर्मी होती है, बहुत ही ज़्यादा सूखा होता है या कोई बहुत ही ज़्यादा प्यासा होता है तो उसके लिए पार्च्ड होता है। नेक्स्ट फर्टाइल, इसको बहुत ही डिटेल से एक्सप्लेन किए हैं अपनी पिछली क्लासेस में। तो फर्टाइल हो गया उपजाऊ, एप्ट मतलब हो गया उचित, सूटेबल, उपयुक्त। ओके, तो एरिड का सिनोनिम पूछा था तो सिनोनिम होगा इसका पार्च्ड, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है हमारा एकोलेट। एकोलेट का एंटोनिम बताना था, तो इसका ऑप्शन है commendation, praise, condemnation and acquittal. Commendation means, पहले एकोलेट देख लेते हैं। एकोलेट मीन्स होता है प्रशंसा। जब आ, किसी को कुछ उपलब्धि मिलती है तो उसकी वजह से जो समाज में उससे प्रशंसा मिलती है या पुरस्कार मिलता है तो वो होता है एकोलेट। तो कमेंडेशन क्या होता है? कमेंडेशन भी वही फॉर्मल और ऑफिशियल प्रेज, प्रशंसा जब मिलती है तो कमेंडेशन। प्रेज भी, प्रेज तो सिंपल वर्ड है, सबको पता होगा। कंडेमनेशन मतलब किसी को दोषी या अपराधी ठहराने का एक्ट या प्रोसेस, तो ये हो गया कंडेमनेशन। कंडेम, कंडेम बहुत गंदी राइटिंग है, जाने दो। कंडेम जो होता है वो वर्ब होता है और किसी का, किसी की निंदा करना होता है कंडेम, तो उसी से बना है कंडेमनेशन। नेक्स्ट वर्ड है हमारा एक्विटल। एक्विटल मीन्स दोष मोचन या बरी करना, किसी को दोष मुक्ति देना एक्विटल हो गया। तो इसका एंटोनिम पूछा है, देखो ये सारे तो, ये दोनों तो सिनोनिम ही हो गए, एक्विटल से कोई इसका रिलेशन ही नहीं है, तो कंडेमनेशन जो है इसका एंटोनिम है। थर्ड, थर्ड इसका आंसर होगा।
नेक्स्ट ये है हमारा आज का क्वेश्चन जिसका आपको आंसर देना है। कमेंट में आप आंसर दे सकते हैं। अप्रूव, अप्रूव का आपको सिनोनिम बताना है, जिसका ऑप्शन है cultivate, debate, consent and approve. Next word है एंटीडोट। एंटीडोट का एंटोनिम बताना है। ऑप्शन है मेडिसिन, पॉइजन, एनोडाइन, एमिटी। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन आज का, जिसका आपको आंसर देना है कमेंट में। और आज के लिए बस इतना ही। और हाँ, वीडियो को like, share एंड subscribe करना, करना ना भूलें। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.